सेक्टर छः में रहता हूँ, जिससे लोगों को गुमराह करा जाता है कि भाई सेक्टर छः में रहता है, मोहर लगवाने वहाँ जाएगा, जबकि मेरा ऑफिस जो है बिल्कुल सिविल हॉस्पिटल के सामने।
हम्म।
पिछले सेक्टर में देखा है मैंने, किसी पूरी नहीं हो रखी। एक तो बिजली नहीं है गलियों में, खंभों पे लाइटें नहीं है, और भाई हर गली का पार्षद थोड़ी हो सकता है। आसपास अगर मान लीजिए इकहत्तर सौ वोट है, इतना बड़ा वार्ड है, तो कहीं ना कहीं का तो होगा। तो मेरा सबसे पहले तो एक मुद्दे ये रहेंगे कि भाई अपनी उस रोड को चौड़ा कराना, गलियों में लाइटें कराना, सीवरेज की समस्या को दूर करना। कोई मुझे न्यू भी कहेगा ना मेरे मुँह पे, भाई मैंने वोट नहीं दी थी और मेरा ये काम है, तो मैं भी उसका भी प्रायोरिटी उतनी ही प्रायोरिटी से काम करूँगा।
हम्म।
कैंडिडेट ये ब्राह्मण जाट ये, ये मैं नहीं चाहता ना मैं सोचता। मेरे तो जाट भाई इतने मित्र हैं और उन्होंने मेरे को सपोर्ट कर रखा।
सारे भाइयों ने हाथ जोड़कर राम राम। थम देखने लग रहे हो Zabardast Haryana और मैं सु थारा अपना vicky bairagi, ना किसी का दुश्मन ना किसी का सागी। हरियाणा प्रदेश में चुनाव का बिगुल फेर बज गया है। इस बार चुनाव निकाय के हैं और बहादुरगढ़ नगर परिषद में है। फिलहाल बहादुरगढ़ नगर परिषद के वार्ड नंबर 21 तय bjp के चुनाव चिन्ह के साथ, कमल के फूल के चुनाव चिन्ह के साथ कैंडिडेट हैं Naresh Bhardwaj जी। इन तक बातचीत करांगे कि इस बार के election तय इन्हें के उम्मीद है। पिछली बार भी चुनाव लड़ा था बहादुरगढ़ के इसी वार्ड तय और पिछली बार दूसरे नंबर पर रहे थे, तो वोटा का फासला कितना था, इस बार के उम्मीद है जनता तय और के इनके जो जनता तक करे जाने वाले वादे हैं उन सब पर बातचीत करांगे। राम राम जी भाई साहब।
नमस्कार जी, सभी वार्डवासियों को और मेरे यारे प्यारे मित्रों को सभी को सादर नमस्कार, जय श्री राम।
तो पहले तो बात करेंगे इस बार के आपके सिंबल की, पार्टी की और सपोर्ट की। तो पिछली बार आपने चुनाव लड़ा, दूसरे नंबर पर रहे थे और इस बार मौका मिला सिंबल के साथ चुनाव लड़ने का, तो आपने क्या लगा है कि कित, कितना फायदा रहेगा इस बार का?
पिछली बार ऐसा हुआ कि मुझे कोई वार्ड में जानता नहीं था।
अच्छा।
मैं सेक्टर छः में रहता हूँ और मेरा ऑफिस जो है सिविल हॉस्पिटल के सामने, बिल्कुल सामने मतलब ऑफिस है मेरा, जेसी फूड के नाम से।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो उस वार्ड में इक्कीस में मेरे को मतलब नेहरू पार्क में कोई मुझे जानता नहीं था और मैं कुछ सोशल काम करता रहता हूँ।
हम्म।
तो मेरे जो यारे प्यारे मित्र थे उन्होंने कहा भाई नरेश तू खड़ा हो जा, काम करता रहा।
हम्म।
तो मैं मजाक मजाक में खड़ा हुआ।
अच्छा।
भाई मेरे यारे प्यारे मित्रों ने मेरा साथ दिया और उस वार्ड में मुझे कोई नहीं जानता, लेकिन उतना प्यार दिया, मैं लगभग साढ़े सात सौ वोट लेकर आया।
हम्म।
सिर्फ किस वजह से, एक अच्छी छवि मैंने बना रखी थी, तो मेरे यार दोस्तों ने मित्रों ने मेरे को सहयोग किया और मैं बहुत बढ़िया साढ़े सात सौ वोट ना जानते हुए मुझे साढ़े सात सौ वोट मिली।
हम्म।
और दूसरे में सेकंड नंबर पर रहा bjp का, हमारे तीन कैंडिडेट थे, हाँ, जिसमें एक महेश थे, एक आशा चिल्लर थी और मैं भी bjp से लड़ रहा था।
अच्छा। हम्म। की उम्मीद है?
भाई एक तो सबसे बड़ी बात है कि पार्टी ने मुझे सिंबल दिया है, मुझे उन्होंने एक अच्छा कैंडिडेट माना है कि मैं एक अच्छी फाइट कर सकता हूँ या जीत कर अपने bjp का फूल का निशान की मैं और मोदी के सपनों को पूरा कर सकता हूँ। मैं तो उनका क्या है, वो हमारे सपनों को पूरा करेंगे। दूसरी बात क्या है कि वार्ड अब की बार बहुत बढ़ा दिया है, इसमें संत कॉलोनी, टीचर कॉलोनी और भाई हमारा नेहरू पार्क आ गया, तो इकहत्तर सौ वोट हैं, सबसे बड़ा वार्ड हमारे बहादुरगढ़ का ही है।
हम्म। हाँ, बहादुरगढ़ का सबसे बड़ा वार्ड है।
हाँ, तो लोगों ने इतना प्यार मेरे को दिया पिछली बार, तो मुझे लगा कि यार मुझे अब की बार भी दोबारा मेहनत करनी चाहिए और लोग मुझे इतना जब प्यार दे रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट उनके उम्मीदों पूरा खरा उतरूंगा और काम करके दिखाऊंगा।
हम्म। हम्म।
पार्टी ने मेरे पर विश्वास करा और पार्टी ने सिंबल दिया है तो उसका मैं इज्जत रख के और उसके मान सम्मान को बढ़ाऊंगा और बहुत अच्छी वोटों से जीत के आऊँगा।
हम्म। चलो इस बार आप सिंबल के साथ चुनाव लड़ रहे हो तो पहले वार्ड की बात करेंगे। आपने अपने वार्ड में कौन कौन सी समस्याएं दिखे हैं जिन
भाई मैंने जो वार्डों में समस्या समस्याएं कॉमन समस्या है सबकी, एक तो जो पूरी नहीं हो पाती, पिछले टर्म में देखा है मैंने किसी पूरी नहीं हो रखी।
हम्म।
एक तो बिजली नहीं है गलियों में, खंभों पे लाइटें नहीं है, गलियों में पानी भरा था, मुझे बड़ा अफसोस है हमारी इतनी गलियों में इतना गंदा माहौल हो रखा है।
अच्छा। हम्म।
दूसरा क्या है कि जैसे हमारे कि अगर सिविल हॉस्पिटल के बगल में एक रोड है जिसमें चौबीस घंटे पानी भरा रहता है और हमारे विधायक जी ने कहा था इसको हम चौड़ी कराएंगे, तो पिछले उसी टाइम election आ गए, नहीं तो वो रोड हमारी छः फीट और चौड़ी हो जाती है, जिस पे आवाजाही जो रोड की है वो बढ़िया हो जाएगी।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो मेरा सबसे पहले तो एक मुद्दे ये रहेंगे कि भाई अपनी उस रोड को चौड़ा कराना, गलियों में लाइटें कराना, सीवरेज की समस्या को दूर करना।
हम्म। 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 हम्म।
लोग इससे बहुत परेशान हैं। लाइट की समस्या है, ये छोटी छोटी समस्या लोगों जो सभी वार्डों में लगभग होती हैं।
हम्म।
तो मेरी प्रायोरिटी रहेगी कि भाई जो भी आम समस्याएं हैं उनको प्रायोरिटी से लिया जाए और सरकार से निवेदन करूंगा कि भाई जल्दी जल्दी उनको दूर कराया जाए।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो और भी कैंडिडेट हैं, लगभग सात आठ कैंडिडेट हैं टोटल इक्कीस नंबर वार्ड हैं और आप भी हो, तो मतलब आप में जनता ऐसा के देखा है इक्कीस वार्ड की कि आप तो ही वोट देवें और ने छो, छोड़ के आपने के लगा?
जी हाँ। सबसे पहले बात तो मैं बताना चाहूँगा भाई मेरे को पार्टी फूल का निशान मिला है और bjp का आज बहुत बढ़िया एक रुझान है, क्योंकि मोदी जी ने जो काम देश के लिए कर रहे हैं वो कोई आज तक नहीं कर पाया, तो हम उनके उस पर चल रहे हैं और वही हमारे एक नेक नीयत है कि हम बढ़िया काम करके दिखावें, अच्छा काम करें।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात, भगवान की दया से हर चीज़ की मेरे पे मौज है, मुझे किसी प्रकार का कोई लालच या लोभ नहीं है और ये लोगों को पता भी है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा कुछ थोड़ा सा एक चीज़ लोग जो बना रहे हैं कि मैं वार्ड सॉरी सेक्टर छः में रहता हूँ, जिससे लोगों को गुमराह करा जाता है कि भाई सेक्टर छः में रहता है, मोहर लगवाने वहाँ जाएगा, जबकि मेरा ऑफिस जो है बिल्कुल सिविल हॉस्पिटल के सामने जेसी फूड के नाम से मेरी अपनी खुद की बिल्डिंग है और मैं वहीं बैठता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो ये लोगों को मैं एक तो आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि मैं दूर नहीं हूँ, वार्ड से दूर नहीं हूँ और वार्ड का वासी हूँ।
अच्छा। हम्म।
जब सरकार ने या गवर्नमेंट ने बना दिया वार्ड तो मैं बाहर का कैसे हो गया?
हम्म।
और भाई हर गली का पार्षद थोड़ी हो सकता है, आसपास अगर मान लीजिए इकहत्तर सौ वोट है, इतना बड़ा वार्ड है, तो कहीं ना कहीं का तो होगा। तो अगर मैं कहीं दूर का बनता है तो मेरे वार्ड वासी मेरे जो सेक्टर में रहते हैं उनको भी दिक्कत होगी।
हम्म।
तो ये किसी न किसी को फेस करने, लेकिन मैं बीच में मिडल में बैठा हूँ।
हम्म। अच्छा, तो अ, बात करें आपके वार्ड की, इस बार के election की, आपने मोदी जी का नाम दो तीन बार लिया, सेंटर के मुद्दे अलग हुए हैं, मोदी जी के नाम पर वोट आ जाए हैं, उसके बाद विधानसभा के अलग हुए हैं और नगर निकाय के अलग मुद्दे हैं, तो उस पर मोदी जी का असर कितनी के लगा आपने?
जी जी ठीक है, बिल्कुल ठीक बात। देखो पार्टी में सबकी एक आस्था है, कि जो पार्टी काम कर रही है वो एक मतलब भेदभाव नहीं कर रही है, उनकी एक ही सोच है, सबका साथ सबका विकास।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वही सोच से हम भी लेके चलते हैं, भाई हमने सबका साथ करना है। कोई हमें, मैं तो एक सोच लेके चलता हूँ, कोई मुझे नू भी कहेगा ना मेरे मुँह पे भाई मैंने वोट नहीं दी थी और मेरा ये काम है, तो मैं भी उसका भी प्रायोरिटी उतनी ही प्रायोरिटी से काम करूँगा।
हम्म।
मेरे मन में ये नहीं आएगा ना दी ना दी, भाई अब सब मेरे लिए बराबर हैं। अगर भगवान मुझे मौका देता है, जनता मुझे अगर आशीर्वाद देती है, तो मेरी सोच यही रहेगी।
आखिरी सवाल है आपसे, और आपकी बिरादरी की बात करें तो पैरावर गांव के मुद्दे पे कुछ नाराजगी सी चल रही है bjp के साथ, तो आपने क्या लगा है कि बिरादरी की नाराजगी आपके उरे बीच में आवेगी कि आपका साथ?
जी हाँ बिल्कुल। नहीं, ऐसा कुछ नहीं आएगा। देखो वो मुद्दे अलग हैं, बड़े लेवल पे चल रहे हैं, और उसमें डॉक्टर अरविंद शर्मा जी जो भी अपना पक्ष रख रहे हैं वो वो बड़े लेवल के आदमी हैं और बड़ी सोच उनकी अलग है।
हम्म, हम्म,
तो मेरे तो मुद्दा है सेवा करने का, मेरा उससे कोई भी मतलब नहीं है। जो सबकी जो मतलब समस्या जो होंगी वो सबकी दूर होंगी, मेरा उसमें कोई वो नहीं है।
हम्म,
और भगवान सुख रखा है, पर और ज़मीन खट्टर सर जो खट्टर साहब हैं वो अपना आप सोचेंगे।
हम्म,
वो हमारे भाई सरकार माई बाप ही होती है, हम एक तरह से जनता भाई बच्चों की तरह है सरकार के लिए, तो वो अपना आप देखेंगे।
हम्म।
मेरा उसमें ऐसा कुछ नहीं है मैं कह सकता कि क्या होगा।
तो आपने क्या लगे पब्लिक का उसमें कोई?
पब्लिक का इसमें कोई वो तुलना नहीं है। वो सबसे पहली बात तो हमारे देख रहे हैं कैंडिडेट ये ब्राह्मण जाट ये ये मैं नहीं चाहता ना मैं सोचता।
अच्छा।
मेरे तो जाट भाई इतने मित्र हैं और उन्होंने मेरे को सपोर्ट कर रखा, बहुत सपोर्ट उन्होंने कहा कि भाई क्यों वो नेचर जानते हैं, व्यवहार जानते हैं, उनसे रोज़ उठना बैठना होता है, तो मेरे को बहुत वो सपोर्ट कर रहे हैं कि तो भाई नरेश खड़ा हो, हम तेरे साथ हैं।
हम्म।
तो जाति वाति को कोई मैटर नहीं है।
ठीक है जी, शुक चलो अच्छी बात है जी, शुक्रिया।
हाँ हाँ, धन्यवाद जी, नमस्कार।
जैसा कि इनने कहा कि जाति पाति का कोई सा मसला है नहीं वार्ड में, और हम भी हर वोटर ते यही अपील करेंगे कि इस बार अपना वोट ढंग के आदमी ते देवें, और इस बार जो नि-, निकाय के चुनाव हैं एक बेहतर चेयरमैन, एक बेहतर पार्षद चुनें और अपने आसपास का विकास करें। भाई साहब ने इक्कीस नंबर वार्ड ते आप बात करी कि कुछ समस्याएं हैं, कि कुछ इनके वादे रहेंगे, और इस तरीके ते हम बहादुरगढ़ शहर की हर तस्वीर थारे ते दिखावांगे, हर, ए, जितने, जितने भी उम्मीदवार हैं उन ते बातचीत करेंगे, उनके, उनके के वादे हैं और उनके वार्ड तक के कुछ समस्याएं हैं, सारे यहाँ पे बातचीत करेंगे। देखते रहिए Zabardast Haryana. इस वीडियो ने लाइक शेयर कर दियो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर दियो, फेसबुक पे भी फॉलो कर लियो।
एक बात और बोलूँ।
राम राम।